नमस्कार, Capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग नाउ में बड़ी खबर बिहार की राजनीति से सामने आ रही है, जहां महागठबंधन में दरार पड़ चुकी है। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, Jitan Ram Manjhi के बेटे santosh suman ने मंत्रिमंडल से इस्तीफा दे दिया है। इसी के साथ उनका बड़ा बयान भी सामने आया है। उन्होंने कहा है कि हम का विलय JDU में चाहते थे nitish kumar, इसी वजह से उन्होंने अपना इस्तीफा दिया। इस बड़ी खबर पे मेरे साथ न्यूज रूम से जुड़े हुए हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Bihar में महागठबंधन की एक बड़ी रैली होनी थी विपक्षी एकता की, उसके पहले nitish kumar को ये कितना बड़ा झटका लग गया?
देखिए, nitish kumar का कोई पॉलिटिकल कैपिटल बचा नहीं बिहार के अंदर। अब वो क्या कर रहे हैं, वो ये चाह रहे हैं कि भाई उनके पास तो वोट बैंक है नहीं, उनके पास वोट नहीं। आज की सच्चाई ये है कि nitish kumar अगर अकेले लड़ते हैं, उनकी पार्टी को एक भी सीट नहीं मिलेगी। और nitish kumar खुद भी अगर वो नालंदा बाढ़ उधर से चुनाव लड़ते हैं अपने होम डिस्ट्रिक्ट से, वहां पे भी nitish kumar लोकसभा की सीट नहीं जीत पाएंगे। ये हकीकत, ये बात ये nitish kumar को अच्छी तरह से समझ में आता है। और इसलिए दिक्कत ये है कि ये जो 23 तारीख की मीटिंग हो रही है, मीटिंग में आप क्या कह रहे हो, मीटिंग में आप Congress पार्टी को ब्लैकमेल कर रहे हो कि भाई अगर मोदी को हराना है एक साथ सबको जुटना पड़ेगा, Congress पार्टी को सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। तमाम लिस्ट बना करके इन लोगों ने रख रखा है कि कहाँ कहाँ Congress पार्टी चुनाव नहीं लड़ेगी। Congress पार्टी उधर कह रही है भाई हम तो लड़ेंगे हर जगह से, हमारे ऊपर ही क्यों ये दबाव। तो ये देखिए, बिहार में nitish kumar का अपना लोकस स्टैंडाई जो पॉलिटिकल कैपिटल है वो क्षीण हो चुका है। तो अब वो क्या करेंगे, अब वो ये चाह रहे हैं कि एक तो बिहार के अंदर ही महागठबंधन वर्सेस महागठबंधन शुरू हो गया, BJP एक अलग गठबंधन बनाने में जुटी हुई है और उसमें जो ये सिर्फ कागजों पे क-, दिखाते हैं nitish kumar कि महादलित हमारे साथ है, महादलित और दलित का पूरा का पूरा जो है वो एकमात्र लीडर है वो मांझी की पार्टी, ये जो निषाद की पार्टी है वीआईपी, इन लोगों को भी ये लोग साथ में लेकर के रखे हुए। तो महागठबंधन, महागठबंधन में कौन-कौन, तो वाम मोर्चा है, इसमें नक्सलाइट भी हैं, सीपीआई एमएल वाले, और Congress पार्टी, JDU और जे-, RJD. तो ये कुनबा जो है ये एक एक करके टूट रहा है। क्यों टूट रहा है? क्योंकि 40 सीट में कौन किसको क्या मिलेगा।
तो अभी खबर आई कि Jitan Ram Manjhi जो है वो BJP के कुछ लीडर से मिल रहे हैं। खबर ये भी आई कि वीआईपी वाला भी जो है वो साहनी, वो भी किसी BJP के लीडर से मिल रहा है, क्योंकि उनको यहाँ उनका आरोप है उन्हें इज्जत नहीं दे रही ये जो महागठबंधन, ये जो वहां जो सरकार जो चल रही है। अब इसमें जो सबसे बड़ी चीज है, जो आरोप Jitan Ram Manjhi के बेटे ने लगाया है, वो ये कि आपकी तो धरती है नहीं, आपका तो बेस खिसक चुका है, आपके साथ कुशवाहा भी नहीं है, क्योंकि upendra kushwaha वो अलग चले गए हैं। भाई nitish kumar के साथ है कौन? कोई नहीं। अब nitish kumar ने फिर क्या किया कि भाई आपने मंत्री पद दे रखा है मांझी के बेटे को, तो आप मांझी के ऊपर दबाव डाल रहे हो कि तुम पार्टी को विलय कर दो, तुम्हारी आइडेंटिटी खत्म हो जाए, तुम हमारे साथ आ जाओ, और उसके बाद ये कहेंगे कि भाई हमारे साथ महादलित है। आप देखिए पूरी की पूरी पार्टी आ गई। ये
santosh suman का बयान यही सामने आया कि nitish kumar चाहते हैं कि उनकी पार्टी का अस्तित्व ही खत्म हो जाए।
भाई आप उनकी पार्टी को खत्म करके आप ब्राउनी पॉइंट इकट्ठा कर रहे हो, क्योंकि मीटिंग जब होगी, जब टिकट के बंटवारे की बात होगी, तो ये लालू यादव तो पूछेंगे, ये Congress पार्टी वाले भी पूछेंगे भाई तुमको कितने सीट चाहिए, तुम्हारे ऑलरेडी सत्रह सत्रह सांसद हैं जो मोदी का पोस्टर लगा करके, मोदी का चेहरा दिखा करके आप चुनाव जीते पिछली बार लोकसभा में, आज उसी मोदी के खिलाफ तुम गठबंधन बनाने की कोशिश में हो, तो सत्रह सीट तुमको देगा कौन और क्यों देगा? क्योंकि आपके साथ तो वो लोग हैं नहीं। अब कुशवाहा भी और जो आपके जो सबसे बड़े चाणक्य थे वो भी पार्टी छोड़ के चले गए, वो भी BJP में जा रहे हैं। तो कहने का मतलब ये है कि आपके पास न शक्ति है, न समर्थन है, बस नाम है और फेविकॉल है और चीफ मिनिस्टर का की कुर्सी है। आप ये चाहते हो कि एन केन प्रकारेन आप अलग-अलग जो पार्टियां वहां पे सरवाइव कर रही हैं उनको तोड़ के, उनको खत्म करके, उनको विलय करके, जैसे यही काम किया किसके साथ, यही काम तो, यही ब्लैकमेलिंग और यही टेक्निक तो nitish kumar ने अपनाया upendra kushwaha के लिए। वो आरएलएसपी पार्टी उन्होंने विलय करवा दिया, और जब विलय हो गया तो इनके हाथ जो है आपने जो है कुछ नहीं दिया, ना आपने उन्हें मंत्री बनाया, ना आपने उन्हें कोई जिम्मेदारी दी, तो फिर क्या हुआ, वो पार्टी से वो अलग चले गए। फिर वो पूछने लग गए कि ये बताओ भाई, लालू यादव से जी, जीवन भर लड़ते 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 आपने अपनी, आपकी राजनीति nitish kumar की RJD विरोध और Congress विरोध की रही है, इसके अलावा कोई दूसरी राजनीति आपने की ही नहीं।
और आज उन्हीं के साथ आप चले गए। तो यही तो upendra kushwaha पूछ रहे थे कि क्या डीलिंग थी। डीलिंग तो यही थी कि भाई आप फिर निकलो। अब यहां से एक बात जो समझ में आ रही है कि nitish kumar का जो घटता समर्थन है उसको वो वाकिफ है कि हमारे साथ बहुत बड़ा खेल होगा। खेल इसलिए होगा कि जो नज़दीकियां Congress पार्टी और RJD में है, वो nitish kumar के जो खोखले दावे हैं, ये जो कहते हैं ना कि सब लोगों ने मिलकर के चढ़ा दिया इनको फुलंग के ऊपर, पेड़ के ऊपर आपने चढ़ा दिया nitish kumar को, और ये लोग जो RJD वाले, Congress वाले, सीपीआई वाले, ये सब लोग जो है उस सीढ़ी लेके भाग गए। अब ये उतरे कैसे? तो ये, ये चाह रहे हैं कि हम ये वीआईपी, ये कुशवाहा, जो कुशवाहा अलग हो गए, तो जिस तरह से कुशवाहा अलग हुए इस तरीके से ये हम भी बाहर जाए गए और ये बाकी लोग भी बाहर जाएंगे। और एक और मैं आपको खबर दे दूं कि कम्युनिस्ट पार्टी की तरफ से ये खबर आ रही है कि वो चार सीटों की डिमांड कर रहे हैं। ये जो वाम मोर्चा है, ये चालीस में से चार सीट वो लोग लड़ना चाह रहे हैं। अब चार सीट तो वो चला गया, बच गया छत्तीस। ये क्या आधे आधे पे लड़ेंगे तो Congress पार्टी को क्या होगा? आपके पास सत्रह सीटें हैं, कोई आपको देगा नहीं। तो Nitish Kumar he was trying to play smart.
तो क्या माना जाए आने वाले वक्त में अभी और विकेट गिरेंगे?
विकेट तो गिरना ऑलरेडी चालू है। देखिए आप इस गठबंधन से ऑलरेडी जो महागठबंधन तेईस तारीख की मीटिंग आप करवा रहे थे, तो बड़े-बड़े लोग तो बहुत सारे लोग पहले ही आपको जो है अलविदा कह चुके हैं। कई सारे लोग जो हैं आपको कहा कि भाई हम आपके साथ नहीं आएंगे, हम BJP का विरोध जरूर करते हैं, BJP से लड़ते हैं, लेकिन हम अपने दम पे लड़ेंगे, ये फ्यूटाइल एक्सरसाइज है, इसमें हम अपना माथा पच्ची नहीं करेंगे। एक चीज तो वो, दूसरी चीज कि बारह तारीख का गुफअप क्यों हुआ? बारह तारीख का गुफअप इसलिए हुआ क्योंकि nitish kumar को यह लगने लग गया कि वो कोऑर्डिनेटर नहीं, वो यूपीए के चेयरपर्सन बन गए हैं। ये जो महागठबंधन बनेगा उसके वो एकमात्र लीडर हैं। और मैं आपको एक बात और बता दूं, बिहार में जो ललन सिंह और उसके चमचे हैं वो वहां पे नारेबाजी कर रहे हैं कि देश का पीएम कैसा हो तो nitish kumar जैसा हो। अब ये बताइए, ये पागलपन नहीं तो क्या है? आपके पास जो कहते हैं ना, बिहार में एक कहावत है, घर में भूंजी भांग नहीं और सराय पे डेरा। मतलब ये कि आप अपने पैरों को अपनी चादर से ज्यादा फैला रहे हो। और राजनीति तो बहुत हार्डकोर इस पे होती है, न नाम चलता है न कुछ चलता है, वोटों की गिनती होती है और सब लोग, छोटी पार्टी हो या बड़ी पार्टी हो, बार्गेनिंग में वो मास्टर होते हैं। वही पार्टी सरवाइव करती है जो बार्गेनिंग में कभी भी कॉम्प्रोमाइज नहीं करती हो। nitish kumar ऐसे ही ब्लैकमेलिंग करते हुए, राजनीति करते हुए अपनी कुर्सी को बचाते आए हैं। लेकिन इट इज हाई टाइम दो हज़ार चौबीस के पहले ये जो प्रधानमंत्री बनने का जो सपना इन्होंने, और मैं ये भी भविष्यवाणी कर दूं, हो सकता है कि 2024 के चुनाव में अभी ये सारी कवायद जब फेल होगी तो nitish kumar भारतीय जनता पार्टी के साथ मिलकर के JDU चुनाव लड़ रही होगी।
तो क्या माना जाए आगे अगला कदम क्या होगा जीतन राम मांझी के बेटे?
ये कहानी है। Jitan Ram Manjhi BJP में आएंगे, इधर महागठबंधन बनेगा। आपको मैं बता दूं, ये nitish kumar का जो पूरा जो खुद के नाम पे जो वोट बैंक के नाम पे जो करते हैं कि कुर्मी है, कुशवाहा है, महादलित है, दलित है, वो सारे जो BJP की तरफ से जो काउंटर अटैक हो रहा है कि भारतीय जनता पार्टी कुशवाहा के साथ, जो आपको समझिए कि कुर्मी का एक बहुत बड़ा चंक जो है कुशवाहा का वो चला आएगा nitish kumar के पास, वोट बैंक बचेगा ही नहीं। फिर आपके साथ महादलित हो या दलित हो, आप ये देखिए कि upendra kushwaha हो, चिराग पासवान हो, चिराग पासवान का चाचा हो, फिर ये हम हो, ये वीआईपी हो, एक बड़ा महागठबंधन जो है BJP बिहार में लेकर के आएगी। तो ये एक बहुत बुरी खबर महागठबंधन वालों के लिए। दिल्ली में बहुत लोगों का हार्ट बीट बढ़ रहा होगा कि nitish kumar अगर कहीं के नहीं रहे तो फिर ये 23 तारीख की मीटिंग का क्या होगा।
जी धन्यवाद जानकारी के लिए। तो Patna में विपक्षी दलों की बड़ी बैठक का ढिंडोरा पीटा जा रहा है, लेकिन इसी बीच हमको न्योता नहीं गया था। उसी के बाद से सुगबुगाहट तेज हो गई थी और आज बड़ी खबर ये सामने आई कि जीतन राम मांझी के बेटे santosh suman ने मंत्रिमंडल पद से इस्तीफा दे दिया है, जो nitish kumar के लिए बहुत बड़ा झटका है। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन रवि के साथ मैं पूजा, capital TV.